Kamasutra कामुकता और वैवाहिक जीवन पर एक प्राचीन भारतीय ग्रंथ है। यह संस्कृत में लिखा गया है और इसका श्रेय वात्स्यायन को दिया जाता है। हालाँकि इसकी रचना की सही तारीख अज्ञात है। इस पाठ को व्यापक रूप से मानव कामुकता पर अब तक लिखे गए सबसे आधिकारिक और व्यापक कार्यों में से एक माना जाता है। Kamasutra को सात भागों में बांटा गया है। भाग एक, सामान्य परिचय। भाग दो, पुरुष और महिला के मिलन पर। भाग तीन, पत्नी की प्राप्ति पर। भाग चार, पत्नी के व्यवहार पर। भाग पाँच, पति के व्यवहार पर। भाग छह, अन्य वेश्याओं पर। भाग सात, विभिन्न कलाओं और उपलब्धियों पर। Kamasutra के पहले तीन भाग प्रेम के दर्शन और सिद्धांत से संबंधित हैं। क्या इच्छा उत्पन्न करता है, क्या इसे बनाए रखता है, और यह कैसे और कब अच्छा या बुरा है। चौथा और पांचवा भाग विवाहित जीवन के व्यावहारिक पहलुओं से संबंधित है, जैसे कि जीवन साथी कैसे चुनें, एक खुशहाल और पूर्ण रिश्ता कैसे बनाए रखें और बच्चों का पालन पोषण कैसे करें। छठा और सातवां भाग कामुकता से संबंधित अन्य विषयों, जैसे वेश्याएँ, समलैंगिकता और विभिन्न कलाओं और उपलब्धियों से संबंधित है। Kamasutra को अक्सर केवल एक sex मैनुअल के रूप में गलत समझा जाता है, लेकिन यह उससे कहीं अधिक है। यह अच्छी तरह से जीने की कला के लिए एक व्यापक मार्गदर्शिका है और इसमें कामुकता से संबंधित विषयों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। फोरप्ले का महत्व विभिन्न प्रकार की यौन स्थितियाँ, अपने पार्टनर की जरूरतों को कैसे पूरा करें, Kamasutra शारीरिक अंतरंगता, भावनात्मक संबंध और समझ के संयोजन के माध्यम से साथी की जरूरतों को कैसे पूरा किया जाए, इस पर मार्गदर्शन प्रदान करता है। यहाँ पुस्तक के कुछ प्रमुख सिद्धांत दिए गए हैं। संचार खुला और ईमानदार संचार महत्वपूर्ण है। अपने साथी की इच्छाओं, सीमाओं और प्राथमिकताओं को समझें। चर्चा करें कि किस चीज़ से उन्हें खुशी मिलती है और किस चीज़ से उन्हें सहजता मिलती है। विविधता Kamasutra दोनों भागीदारों के लिए अंतरंगता को रोमांचक और संतुष्टिदायक बनाए रखने के लिए यौन स्थितियों और तकनीकों की एक विस्तृत श्रृंखला का सुझाव देता है। विभिन्न दृष्टिकोणों के साथ प्रयोग करने से यह पता लगाने में मदद मिल सकती है कि आपके और आपके साथी के लिए सबसे अच्छा क्या काम करता है। सावधानी अंतरंग क्षणों के दौरान अपने साथी की प्रतिक्रियाओं और संकेतों पर ध्यान दें। यह आपको यह आकलन करने की अनुमति देता है कि क्या काम कर रहा है और उसके अनुसार अपना दृष्टिकोण समायोजित करें। फोरप्ले पुस्तक आनंद और अंतरंगता को बढ़ाने के साधन के रूप में फोरप्ले पर महत्वपूर्ण जोर देती है। इसमें चुंबन, दुलार और कामुक स्पर्श के अन्य रूप शामिल हैं। पारस्परिक आनंद Kamasutra दोनों भागीदारों के आनंद और संतुष्टि का अनुभव करने के महत्व पर जोर देता है। यह शयन कक्ष में स्वार्थ को हतोत्साहित करता है और आपसी आनंद पर ध्यान केंद्रित करने को प्रोत्साहित करता है। रचनात्मकता पाठ प्रेम प्रसंग में रचनात्मकता और सहजता को प्रोत्साहित करता है। इसमें नए पदों, स्थानों की कोशिश करना या कल्पना के तत्वों को शामिल करना शामिल हो सकता है।
समय अंतरंगता के लिए सही समय को समझना महत्वपूर्ण है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि दोनों साथी ग्रहणशील और सहज हैं। मनोदशा, ऊर्जा स्तर और भावनात्मक स्थिति जैसे कारकों पर विचार करें। सम्मान और सहमति। Kamasutra किसी भी अंतरंग रिश्ते में आपसी सम्मान और सहमति के महत्व पर जोर देता है। यह जबरदस्ती या गैर सहमति वाले व्यवहार को हतोत्साहित करता है। अंतरंगता के बाद का संबंध। अंतरंग क्षणों के बाद स्नेह साझा करना, संवाद करना और भागीदारों के बीच भावनात्मक बंधन की पुष्टि करना महत्वपूर्ण है। याद रखें, Kamasutra अपने समय और संस्कृति का उत्पाद है और आधुनिक व्याख्याएं भिन्न हो सकती हैं। हमेशा संवेदनशीलता, सम्मान और सहमति के साथ अंतरंगता से संपर्क करें, यह सुनिश्चित करते हुए कि दोनों साथी सहज और इच्छुक भागीदार हैं। sex के बारे में प्रभावी ढंग से संवाद कैसे करें? Kamasutra sex के बारे में खुले और सम्मानजनक संचार को महत्व देता है। यहाँ पाठ से कुछ सिद्धांत दिए गए हैं जो प्रभावी संचार का मार्गदर्शन कर सकते हैं। सही समय और स्थान चुनें। पुस्तक अंतरंग मामलों पर चर्चा करने के लिए एक उपयुक्त सेटिंग और क्षण ढूंढने का सुझाव देती है। इससे खुली बातचीत के लिए आरामदायक और अनुकूल माहौल बनाने में मदद मिलती है। सम्मानजनक और विचारशील बने, बातचीत को सहानुभूति के साथ करें और अपने साथी की भावनाओं और सीमाओं का सम्मान करें, निर्णय लेने से बचें और उनके आराम के स्तर का ध्यान रखें। स्पष्ट और सीधी भाषा का प्रयोग करें। Kamasutra स्पष्ट और स्पष्ट संचार की वकालत करता है। अस्पष्ट या अस्पष्ट शब्दों से बचने से यह सुनिश्चित करने में मदद मिलती है कि दोनों साथी एक दूसरे की इच्छाओं और सीमाओं को समझते हैं। अपने साथी की अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करें। अपने साथी के लिए अपने विचारों और भावनाओं को साझा करने के लिए एक सुरक्षित स्थान बनाएं। उन्हें ईमानदारी से और निर्णय के डर के बिना खुद को अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करें। सक्रिय रूप से सुनें, आपका साथी क्या कह रहा है उस पर पूरा ध्यान दें, दिखाएं कि आप वास्तव में उनके दृष्टिकोण में रुचि रखते हैं और उनकी भावनाओं को बाधित करने या खारिज करने से बचें। प्रश्न पूछें और प्रतिक्रिया लें। अपने साथी की प्राथमिकताओं, इच्छाओं और आराम के स्तर के बारे में पूछताछ करें। इससे पता चलता है कि आप उनके इनपुट को महत्व देते हैं और आपसी संतुष्टि के लिए प्रतिबद्ध हैं। अपनी इच्छाएं व्यक्त करें। अपनी भावनाओं, इच्छाओं और सीमाओं को साझा करना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। यह विश्वास की भावना को बढ़ावा देता है और विचारों के संतुलित आदान प्रदान की अनुमति देता है। समझौता करने के लिए तैयार रहें। Kamasutra अंतरंग मामलों में लचीलेपन और अनुकूलनशीलता के महत्व पर जोर देता है। ऐसे समाधान खोजने के लिए तैयार रहें जो दोनों भागीदारों की जरूरतों और इच्छाओं को पूरा करते हों।
गैरमौखिक संचार, पहचाने कि संचार शब्दों तक सीमित नहीं है। अपने साथी के आराम के स्तर और संतुष्टि का आकलन करने के लिए उसकी शारीरिक भाषा और प्रतिक्रियाओं पर ध्यान दें। गोपनीयता बनाए रखें। Kamasutra अंतरंग चर्चाओं को निजी रखने की सलाह देता है। इससे विश्वास बनाने में मदद मिलती है और यह सुनिश्चित होता है कि दोनों साथी अपने विचारों और इच्छाओं को साझा करने में सुरक्षित महसूस करते हैं। यौन समस्याओं से कैसे निपटें? Kamasutra एक कालातीत क्लासिक है जो मानव कामुकता और रिश्तों में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकता है, जो कोई भी प्रेम की कला के बारे में अधिक सीखना चाहता है, उसे इसे अवश्य पढ़ना चाहिए। यहाँ Kamasutra के कुछ प्रमुख विचार दिए गए हैं। sex मानव जीवन का एक स्वाभाविक और स्वस्थ हिस्सा है। अपनी यौन जरूरतों और इच्छाओं के बारे में अपने साथी से संवाद करना महत्वपूर्ण है। संतुष्टिदायक यौन अनुभव के लिए फोरप्ले आवश्यक है। कई अलग अलग यौन स्थितियां हैं और उनमें से एक को ढूंढना महत्वपूर्ण है जिसका आप और आपके साथी आनंद लेते हैं। sex दोनों पार्टनर के लिए आनंददायक होना चाहिए। अपने साथी की सीमाओं का सम्मान करना महत्वपूर्ण है। Kamasutra उन लोगों के लिए एक मूल्यवान संसाधन है जो अपने यौन जीवन को बेहतर बनाना चाहते हैं या मानव कामुकता के बारे में अधिक जानना चाहते हैं। यह एक कालातीत क्लासिक है जिसमें सभी उम्र और पृष्ठभूमि के लोगों को सिखाने के लिए कुछ न कुछ है।